एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पूचा पापा मेरी लाइफ की क्या वेल्यू है तब ही पापा ने कहा अगर तुम सच में अपनी जिन्दगी की कीमत समझना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूँ इस पत्थर को लेकर मार्केट में चले जाना और अगर कोई इसकी प्राइस पूचे तो कुछ मत कहे ना बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना वो लड़का मार्केट गया वो कुछ देर तो वहाँ एसे ही बेठा रहा लेकिन कुछ देर बाद ही एक बोड़ी ओरत उसके पा वो बच्चा एक दम से शोक्त हो गया कि एक पत्थर की किमत 200 रुपे चुकि पत्थर जंडरली कहीं पर भी मिल जाते हैं लेकिन उसका प्राइस 200 रुपे वो दूरत अपने पापा के पास गया और बोला पापा मुझे मार्केट में एक बूड़ी ओरत मिली थी और इस पत् मुजियम में गया और वहां पर एक आदमी की नजर उसके हाथ में रखे पत्थर बल पड़ी और तभी उसने उस पत्थर का प्राइस पूझ रहा और उसने अपनी दो उंगलियां कड़ी कर दी तभी वो आदमी बोला 20,000 रुपे ठीक है मैं तुमें इस पत्थर के 20,000 रु मैं तुमें आखरी जगा पेशने जा रहा हूँ और अब तुमें जाना है कीमती पत्थरों की दुकान पर और अगर वहां पर भी कोई प्राइस पूझे तो कुछ मत कहिना बस अपनी दो उंगलियां खड़ी कर देना वो लड़का चल्दी से कीमती पत्थरों की दुकान प बोला ओ माइग गौट इस पत्थर की तलाश में मिन अपनी पूरे सिंदगी गुजार दी कहां से मिला है पत्थर और क्या बाईसे इसका कितना लोग है तुम इस पत्थर के लिए वो बच्चा तब भी चुप रहा और अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी तभी वो आदमी इसके लिए दो लाग रुपे देने को तयार है तब ये उसके पापा ने कहा क्या तुम आप समझे अपनी लाइफ की वेल्यू आपकी लाइफ की वेल्यू इस बात पर डिपेंड करती है कि आप अपने आपको कहा रखते हैं ये आपको डिसाइड करना है कि आपको दो सो रुपे का पत्थर बनना है या फिर दो लाग रुपे का जिन्दगी में कई सारे ऐसे लोग होते हैं जालसे बहुत प्यार करते हैं उनके लिए आप समझे और कुश लोग ऐसे भी होते हैं जो आपको सिर्फ एप वस्तु की रुपे उप्योग करेंगे उनके लिए आप कुछ भी नहीं, ये आप क्यों पर डिबन करता है, कि आपकी लाइक की वेल्यूड क्या होगी?